नवस्कार दोस्तों एक बार फिर से आप सभी का स्वागत है RPSC के एक नए लेटेस्ट अपडेट पर हम इस वीडियो में बात करने वाले हैं फर्स गेड इसकूल व्याका था एक्जाम डेट को लेकर जो काफी समय से विध्यारतियों का विरोज चल रहा है उसी के उपर हम बात करने वाले हैं और मैं आप सभी को बताना चाहता हूँ मॉर्निंग में आप सभी को अपडेट दे दिया गया था कि किरोडी लाल जी मिना CM आवास पहुँच गए थे मॉर्निंग में 9.30 बज़े करीब उसके बाद मुखे मंत्री जी ने प्रतिनीदी मंडल से ये कहा कि फिलहाल मैं अभी देली के लिए रवाना हो रहा हूँ वहाँ पर कुछ मिटिंग है उसके वज़े से मुझे जाना होगा और मुख्य मंत्री जी ने सकारात्म कासवाशन दिया कि उचीत निने सभी के हित में लिया जाएगा फिर उसके बाद एक नया अपडेट हमारे सामने निकल के आता है कि साड़े 11 बजे RPSC के सदस्से भी मौजूद रहेंगे शिक्षा मंत्री जी, गोईन सिंग जी, डोटा सरा और प्रतिनीदी मंदल और डॉक्टर किरोडी लाल जी मीना का मतलब सची वाले में बैठक होनी है वो वारता भी अब समाप्त हो चुकी है और उस वारता का क्या अपडेट रहा उसकी जानकरी यहाँ आप देख सकते हैं यह वारता के कुछ स्क्रिनशोट आप देख सकते हैं शिक्षा मंत्री जी है, किरोडी लाल जी मीना है और चात्रो का जो प्रतिनीदी दल है, वो भी यहाँ पर मौजूद है और अभी कुछी देर पहले किरोडी लाल जी मीना ने एक ट्विट किया है अब देखिए इस ट्विट में किरोडी लाल जी ने डॉक्टर साब ने जानकारी दी है प्राता मुख्य मंत्री जी से मुलाकात के बाद प्रतिनीदी मंडल साशन सचीवाले पहुँचकर सिक्षा मंत्री जी और प्रमुख साशन सचीव से मुलाकात कर छात्र छात्राओं का पक्ष रखा और परिक्षा को आगे बढ़ाने को लेकर सकारात्मक वारता हुई यानि कि जो साड़े 11 बज़े वाली जो मिटिंग होनी थी मिटिंग हो चुकी है और किरोडी लाल जी मिना ने यहाँ पर कहा है कि सकारात्मक आसवाशन मिला है और यहाँ पर टाइम आप देख सकते हैं ट्वीट का टाइम क्या है दिसंबर 23 एक बज़कर गुंतालिस मिट पर किरोडी लाल जी मिना ने यह ट्वीट किया है अब बात आती है आप सभी का सवाल ये है कि नेने क्या हुआ प्रेस नोट कब आयेगा क्योंकि बिल्कुल आपका सवाल बिल्कुल वैलिड है क्योंकि student कब मानेंगे कि exam date बड़ेगी या नहीं बड़ेगी प्रेस नोट जब जारी होगा अब देखे मैं आपको clear जानकारी आपको देना चाहता हूँ कि थोड़ा सा इंतजार अभी आपको और करना होगा जादा नहीं मुख्य मंत्री जी ने ये कहा है ये देखिए मुख्य मंत्री जी ने क्या कहा है उसके बारे में आपको जानकारी देना चाहूँगा ये देखिए शाम तक में वापस लोटूँगा और शाम को प्रमुक साशन सचीव एवं सिक्षा मंत्री एवं परिक्षा की आगे बढ़ान करीजाने को लेकर विस्तार से बात करऊंगा उसके बाद में छात्र छात्राओं के हितों में ही फेसला लूँगा यानि कि मुक्हिया Maßnahmen जी शाम को देली से वापन लोटेंंगे अवालागि छात्र छात्राओं से वारता नहीं होगी अब चेवल शिक्षा Mohammed मुख्या मंत्री जी और गैलो साब की चर्चा होगी और उसके बाद जो अंतिम निर्ने करेंगे वो गैलो साब ही करेंगे तो यह वारता है तो यह जो थोड़ा सा इंतजार है आपको अब शाम तक आपको इंतजार करना होगा क्योंकि अब जो अंतिम निर्ने लेने वाले हैं अब वो मुख्यमंत्री जी ही लेंगे सब कुछ वारताएं वगेरा सब कुछ समापत हो चुका है फाइनल बात्चीत हो चुकी है अब केवल गैलो साब का ही निर्णे रहेगा अब वो क्या निर्णे लेते हैं तो आपको शाम तक इवनिंग तक राद तक आपको इंतजार करना होगा उसके बाद चात्रों के लिए उचित निर्णे लिया जाएगा और जहां तक मैं अपनी बात करता हूँ जो किरोडी लाल जी डॉक्टर साब का जो बयान आया है उसको देखकर यही लगता है कि जो निर्णे आने वाला है वो चात्रों के पक्ष में रहेगा क्योंकि ज्यादा तर विध्यारती यही चाते हैं कि परिक्षा की तिति को आगे बढ़ाया जाए और जो नए फोर्म बरवाया गए है उनको तैयारी के लिए परियाब समय दिया जाए तो यह ट्विट आप देख सकते हैं और जी राजस्तान न्यूज में भी अभी कुछी देर पहले यह ट्विट किया है यह देखिए परिक्षा तिति आगे बढ़ाने का मामला सांसद किरोडी लाल मुईना ने आप सभी को कुछ समय अब इंतजार आपको करना होगा ठीक है और किरोडी लाल जी मेंना ने गोशना भी कर रखी है अगर विद्यार्चियों की जो यह एक्जाम डेट है उसको आगे नहीं बढ़ाया जाएगा तो वो कल रेल पट्री पर उतरने वाले हैं आंदोलन उनका जारी रहेगा ऐसी गोशना पहले किरोडी लाल जी मेंना ने कर रखी है अब देखते हैं आगे क्या होता है और बाकी आप सभी एक तरह से जो आसवाशन मिला है यह बिल्कुल पॉजिटिव है अब लेकिन अंतीम निर्ने तभी होगा जब गैलो साब खुद यह जानकारी देंगे तो उसके लिए बापको थोड़ा सा इंतजार करना होगा तो यह अभी तक का अपडेट था उमीद है जानकारी से आप संतुष्ट होगे तो वीडियो को शेर जरूर करें जिससे हमारे राजस्तान में सबी के पास यह वीडियो पहुं सके धन्यवाद